स्वागत है। Burhanpur में खंडवा लोकसभा क्षेत्र से bjp के प्रत्याशी और सांसद Gyaneswar Patil के वोट डालने के दौरान विवाद की तस्वीर सामने आई। यहाँ पर सुरक्षाकर्मी और सांसद प्रतिनिधि आदित्य प्रजापति के बीच वोट डालने को लेकर विवाद और धक्का मुक्की भी हुई। सांसद Gyaneswar Patil बूथ के अंदर वोट डालने गए तो उनके पीछे उनके समर्थक भी अंदर जाने लगे। इस पर जाहिर सी बात है कि सुरक्षाकर्मी रोकेंगे, सुरक्षाकर्मियों ने उन्हें रोका भी और इसी पर विवाद होने लग गया। हालाँकि सांसद समर्थकों ने जब अपनी वोटिंग स्लिप दिखाई तब जाकर मामला शांत हुआ।
पीठासीन अधिकारी आप बोलिए, आप कैसे रोक रहे हो?
आप जाइए, मीडिया वाले
बोल दिया। पीठासीन अधिकारी कौन है?
सर आप वो
पीठासीन अधिकारी कौन है?
सर अलाउ कर रहे हैं तो मैं छोड़ दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
मीडिया कवरेज नहीं करेगा क्या संसद का?
तो थोड़ा कंफ्यूजन यहाँ पर इसे कहा जाएगा कि पता ही नहीं था, पीछे पीछे नेताजी के पीछे पीछे तमाम लोग कई बार चले भी जाते हैं तो उनको रोकना ज़रूरी है, क्योंकि बीते दिनों हमने देखा कि बच्चों को ले जाकर वोटिंग करवाई जा रही है और इसके बाद चुनाव आयोग का एक्शन भी लेना पड़ा और इसके साथ साथ कार्रवाई उन लोगों पर भी हुई जो वहां पर जिन्होंने जो वोटिंग करवा रहे थे, पूरी टीम पर भी कार्रवाई हुई। तो टीम को जो है अलर्ट रहने की ज़रूरत है। यहाँ पर सुरक्षाकर्मी वही कर रहा था, बाद में स्लिप दिखाई, अंदर जाने दिया गया। थोड़ा कंफ्यूजन हो गया। हमारे सहयोगी जो हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मिथिलेश भी जुड़े हुए हैं और वासु चौरे भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो वासु के पास पहले चलते हैं। वासु, दिन भर जिस सीट पर आप रहे उस सीट का क्या हाल कुछ रहा, क्या कुछ आपने देखा उसके बारे में बताइए, वोटिंग परसेंटेज के बारे में बताइए, लोगों से बात की होगी, उनका मिजाज जाना होगा, क्या कुछ रहा?
आप बिल्कुल देखिए, आज सबसे पहले तो मौसम का हाल बताना ज़रूरी है क्योंकि दिन भर बेहद तपिश थी। मैं मौजूद था रतलाम झाबुआ लोकसभा सीट में और दिन भर गर्मी रही, लेकिन उसके बावजूद ज़बरदस्त मतदान हुआ है। पाँच बजे तक के जो आंकड़े सामने आए हैं, सेवेंटी परसेंट वोटिंग, सत्तर फीसदी मतदान हुआ और उसके बाद अब मौसम बिल्कुल पूरी तरह से बदल गया है। बारिश हो रही है, हवा चल रही है, आंधी तूफान भी चल रहा है। और ये मैं इसलिए बता रहा था क्योंकि दिन भर तपिश थी, चुनाव की राजनीतिक सरगर्मी थी और election commission के ऊपर एक दबाव था, एक प्रेशर था कि कैसे वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाया जाए, क्योंकि शुरुआती चरणों में अच्छी वोटिंग नहीं हुई थी। लेकिन अब वो भी इस ठंडी हवा में राहत की सांस ले पा रहे होंगे क्योंकि जबरदस्त वोटिंग हुई है और बहुत महत्वपूर्ण ये सीट है। पूरे देश भर की नजर इस सीट पे थी क्योंकि यहाँ से पूर्व केंद्रीय मंत्री कांतिलाल भूरिया congress के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे, तो वहीं मौजूदा सरकार में मंत्री नागर सिंह चौहान की पत्नी अनीता चौहान bjp के टिकट पर मैदान में थी। मध्य प्रदेश का आदिवासी बाहुल्य ये क्षेत्र है और यहाँ पर जमकर वोटिंग होना ये अपने आप में कहीं ना कहीं एक हम कह सकते हैं कि कामयाबी भी है election commission की और खुशी की बात भी है। ये सीट महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाती है क्योंकि महाराष्ट्र की, गुजरात की और राजस्थान की बॉर्डर भी यहाँ पर लगती है, तो इसका जो मैसेज है वो अन्य राज्यों तक भी जाता है। तो इस लिहाज से यहाँ का चुनाव जो है वो खासा महत्वपूर्ण था और अच्छी खासी वोटिंग भी हुई है। और अब इस वोटिंग के जो ट्रेंड सामने आने लगे हैं, ये आंकड़ा और अपडेट होगा, तो उम्मीद है कि एक घंटे का और जब बढ़ा हुआ आंकड़ा आएगा तो पचहत्तर फीसदी के आसपास जो है वो रतलाम झाबुआ सीट पर मतदान का जो कुल परसेंटेज है वो कहीं ना कहीं जा सकता है।
हम्म।
और जो राजनीतिक पंडित हैं अब इस वोटिंग परसेंटेज को
वो हो सकता है कि आप पचहत्तर फीसद पिछली बार का पचहत्तर दशमलव दो चार फीसद के आसपास रहा था, आ, आप सत्तर बता रहे हैं, तो क्या ये आखिरी घंटे का वोटिंग परसेंटेज जो है, हालांकि जैसे कि आप बता भी रहे हैं कि बहुत दूरस्थ क्षेत्र भी हैं, आदिवासी क्षेत्र भी हैं और राजस्थान से भी बॉर्डर सटी हुई है, गुजरात से भी सटी हुई है, यहाँ के लोग वहाँ पर जाते भी हैं। सबसे बड़ी बात यह है वासु कि रतलाम झाबुआ वो क्षेत्र है जहां से बड़ी संख्या में लोग मजदूरी करने के लिए काम की तलाश में दूसरे राज्यों की तरफ जाते हैं और election commission, चुनाव आयोग जो है उसकी प्रयास रहते हैं। छत्तीसगढ़ में भी ऐसा एक अभियान चलाया गया था कि ये लोग आएं, वोट करें, अपने अधिकार का इस्तेमाल करें। क्या यहाँ पर ये नजर आया, ये कोशिश नजर आई? वोटिंग प्रतिशत तो बता ही रहा है कि सत्तर फीसद हो गया।
बिल्कुल, देखिए निश्चित तौर पर सत्तर फीसदी मतदान का जो अपडेट है वो पाँच बजे तक का है। ये आंकड़ा और थोड़ा सा बढ़ेगा जब छः बजे तक का फिगर जो है वो सामने आएगा।
हम्म
और बहुत अच्छी बात ये रही है कि पलायन यहाँ की एक बड़ी समस्या है जिसका आप जिक्र कर रहे थे, और रोज़ाना लोग बड़ी संख्या में यहाँ से दूसरी जगहों पर, दूसरे राज्यों में कामकाज करने के लिए जाते हैं। तो ऐसे में election commission के सामने बड़ी चुनौती थी कि उनसे पहले उनके अधिकार का उपयोग कराया जाए, वो मताधिकार का अपने उपयोग कर सकें, और इसके लिए अलग अलग तरीके से और यहाँ की जो ट्रेडिशनल जो कल्चरल चीज़ें उनकी मदद से भी जागरूकता अभियान जो है वो यहाँ पर चलाया गया और उसका फ़ायदा नज़र आया। जो ग्रामीण क्षेत्रों से सबसे ज़्यादा लोग पलायन करते हैं, और मुझे लगता है कि आंकड़े आएंगे तो हम लोग उसको एनालाइज करेंगे, पर सबसे ज़्यादा जो मतदान है वो निश्चित तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में ही हुआ होगा, क्योंकि हम लोगों ने शहरी क्षेत्रों से ज़्यादा आज दिन भर रिपोर्टिंग के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों पर ज़्यादा फोकस किया, क्योंकि असल मुद्दे वहाँ के हैं, असल परेशानियाँ वहाँ की है। और वहाँ पर जिस तरीके से वोटर्स हमें नजर आए, बूथ पर लंबी लंबी कतारें खड़ी थी, और उसमें भी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि महिलाओं की संख्या वहां पर ज्यादा दिख रही थी, महिलाएं वहां पर अधिकतर अधिकतर बूथों पर ज्यादा हम लोगों को वहां पे दिखाई दी, नजर आई।
हम्म हम्म
तो ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जो महिलाओं का आधी आबादी ने अच्छी खासी संख्या में घर से बाहर निकलकर वोट किया है और ग्रामीण आबादी ने बाहर निकलकर वोट किया है, तो वो वोट किस तरफ जा रहा है।
हम्म हम्म
तो फिलहाल थोड़ा सा खुश यहाँ पे election commission जरूर होगा। BJP और congress दोनों ही दलों के लोग फिलहाल गुणा भाग में लगे हुए हैं कि ये जो वोटिंग हुई है वो किसकी और रुझान जाता हुआ दिखाई दे रहा है। और थोड़ा सा इंतजार के बाद जो
ठंडी ठंडी हवा के बीच रतलाम झाबुआ से हमारे सहयोगी तेज हवा के बीच भी देखिए रिपोर्टिंग कर रहे हैं, बता रहे हैं कि मौसम भी देखिए कितना सुहाना है और वो नजर भी आ रहा है वासु कि मौसम सुहाना हो चुका है। कुछ लोगों ने राहत ली होगी, कुछ लोग गुणा गणित करने में जुड़े होंगे, जाहिर सी बात है। और चलते हैं अमित के पास। अमित मौजूद हैं खंडवा। खंडवा जो है बड़ी सीट है, बड़ी सीट इसलिए है, वैसे तो Gyaneswar Patil यहाँ पर सांसद हैं और प्रत्याशी भी हैं मैदान में, लेकिन खंडवा सीट इसलिए भी अहम हो जाती है क्योंकि नंद कुमार सिंह चौहान, नंदू भैया जो है उनकी सीट ये मानी जाती थी। नंदू भैया तो अपने ही हैं, उनके बेटे ने खूब ताल ठोकी थी, विधानसभा चुनाव में टिकट मांगा था, तब जो दो उसके उनके निधन के बाद जब ये सीट खाली हुई थी तब भी टिकट मांगा था, टिकट नहीं मिला, विधानसभा में भी टिकट नहीं मिला, लोकसभा में फिर से Gyaneswar Patil को मैदान में उतार दिया गया। तो क्या रहा गणित कुल मिलाकर खंडवा सीट का, समझते हैं अमित।
जी बिल्कुल पुनीत, मैं बता दूं सबसे पहले तो हम मतदान प्रतिशत की बात करें। खंडवा में आज जो मतदान प्रतिशत आया शाम पाँच बजे तक का वो अड़सठ प्रतिशत से कुछ अधिक है, जबकि 2019 का जो प्रतिशत है वो छिहत्तर दशमलव चौरासी प्रतिशत है।
हम्म
यानी कि अगर पाँच से छः बजे तक के आज के आंकड़े अगर जोड़े भी जाएंगे तो ये सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर प्रतिशत तक जाने की संभावना है, जो 2019 से थोड़ा कम रह जाएगा। आदिवासी सीटों की बात करें जो इस लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आती है विधानसभाएं, वहां पर जो आदिवासी बहुल सीटें हैं बहुत अधिक मतदान हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
आपने बात छेड़ी नंद कुमार सिंह चौहान की, 2021 में कोरोना की वजह से उनका निधन हुआ था और उसके बाद जब यहाँ प्रत्याशी की बात आई थी तो Gyaneswar Patil को मैदान में उतारा गया था। Gyaneswar Patil जो कि नंद कुमार सिंह चौहान के चुनाव का संचालन करते रहे थे, जब वो चुनाव मैदान में उतरे तो अस्सी हजार से उनकी जीत पिछले चुनाव में हुई थी।
हम्म हम्म
अब आज के वोटिंग ट्रेंड को देखते हुए दोनों पार्टियां गुना भाग लगाएगी, जातिगत समीकरण को भी देखेगी, कहाँ कितना प्रतिशत मतदान हुआ है उसको देखकर जीत हार के दावे प्रतिदावे किए जाएंगे। लेकिन जनता ने किसे चुना है ये चार तारीख को स्पष्ट होगा। Gyaneswar Patil भारतीय जनता पार्टी से मैदान में और वहीं नरेंद्र पटेल congress से मैदान में थे। अरुण यादव और नंद कुमार सिंह चौहान वाली ये जो सीट है, यहाँ इस बार भी दोनों ही पार्टियों ने जोर लगाने की कोशिश की।
हम्म नहीं, लेकिन आखिर आखिर में तो यहाँ पर दल बदल का भी खूब खेल चला, bjp में शामिल हो गए, फिर रात भर नींद नहीं आई, फिर वापस congress में आ गए और कहा कि फिर गद्दारी कैसे कर लेता, ये बातें भी हुई।
bjp ने मोदी की गारंटी। बिल्कुल पुनीत, मैं बता दूं कि ये जो चुनाव हुआ इस दौरान खंडवा, अगर खंडवा की बात करें तो यहाँ डेढ़ सौ से अधिक कांग्रेसी जो है वो bjp में चले गए। वहीं Burhanpur में तो मतदान के एक दिन पहले तक कांग्रेसियों का भाजपा में जाने का सिलसिला चलता रहा। खंडवा के जो IT cell, जो सोशल मीडिया के जो प्रभारी थे congress के, वो जरूर 24 घंटे के अंदर यू टर्न मार गए और फिर से congress में आ गए थे।
हम्म।
तो ये जो खेल ये यहाँ पर ये खूब चलता रहा और इसका भी असर जो है परिणामों पर कितना नजर आएगा ये 4 तारीख को तय होगा।
हम्म।
यहाँ 21 लाख से अधिक मतदाता हैं और 2200 करीब जो है मतदान केंद्रों पर मतदान हुआ है। तो अलग-अलग जगह, चूंकि इसमें 4 जिलों की 8 विधानसभाएं आती है तो हर विधानसभा का अपना एक अलग महत्व है। यहाँ करीब 4 विधानसभाएं ऐसी हैं जहां पर आदिवासी वोटर बहुत ही निर्णायक होता है।
हम्म। हम्म।
वहीं खंडवा और Burhanpur की बात करें तो मुस्लिम वोटर भी काफ़ी हद तक जो है परिणामों पर अपनी छाप छोड़ता है। तो इस बार क्या तीन तलाक के मुद्दे की बात होगी, क्या अलग-अलग जो बातें हैं वो कितना सटीक किसके पक्ष में जाती है, ये परिणाम सामने आने के बाद ही सबके सामने स्पष्ट होगा।
हम्म।
लेकिन फिलहाल वोटिंग।
ठीक है, मतलब बहुत सोच समझकर हर एक बारीक मुद्दे पर जानकर, हर मुद्दे को समझकर उसके ऊपर आकलन करने के बाद लोगों ने वोट किया है और नतीजे फिर बताएंगे कि लोगों ने किसके पक्ष में वोट किया है और किसको अपना सांसद चुनने की ठानी है। ठीक है, आप मिथिलेश भी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास भी चलते हैं। मिथिलेश, आ, कुछ और जानकारी निकल कर सामने आई उज्जैन को लेकर के वोटिंग प्रतिशत तो हम देख ही रहे हैं, लेकिन वोटिंग प्रतिशत पिछले के मुकाबले जो है, क्या आपको लग रहा है कि आखिर आखिर में इतनी भीड़ नजर आई कि वो पिछले रिकॉर्ड को तोड़ देगी या फिर पिछले से कुछ कम रहेगा, क्योंकि खंडवा में पिछले से कुछ कम नजर आ रहा है?
अब पुनीत, अगर उज्जैन की बात की जाए तो ऐसा लगता है कि जब फाइनल आंकड़ा आएगा तो पिछले बार का रिकॉर्ड टूट जाएगा, इस तरीके से लगता है, क्योंकि ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों की बात की जाए तो वहां पर बहुत बेहतर मतदान हुआ है और देख शाम होते होते तक शहर में भी भीड़ नजर आने लग गई थी, यानी जो आखिरी वक्त था आखिरी वक्त में भी लोग मतदान केंद्र पहुंच रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो यानी जब फाइनल आंकड़ा आएगा तो ये कहा जा सकता है कि पिछला रिकॉर्ड टूट सकता है।
हम्म।
लेकिन अब अगर उज्जैन की बात करते हैं तो मालवा निमाड़ की आठ लोकसभा सीट की में BJP के लिहाज से इंदौर के बाद सबसे मजबूत सीट बीजे उज्जैन को माना जाता है, यानी इंदौर और उज्जैन ये BJP की सबसे मजबूत सीट है और यहां पर BJP की जीत सुनिश्चित रहती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बार मैदान में थे अनिल फिरोजिया, महेश परमार। महेश परमार ने सबसे ज्यादा जो मेहनत है वो ग्रामीण क्षेत्रों में किया था, ग्रामीण विधानसभाओं में किया था और ग्रामीण क्षेत्रों में कहीं ना कहीं वोट मतदान का प्रतिशत भी बढ़ा है।
हम्म।
खैर, ये जब फाइनल रिजल्ट आएगा तब समझ में आएगा कि वो गुड़ा भाग क्या था, क्या कुछ हुआ, वोट वोट किधर गए।
हम्म।
लेकिन अगर उज्जैन की बात की जाए तो उज्जैन में लोग मतदान देने के लिए दूर दूर दराज से आए थे।
हम्म।
जो लोग इंदौर में पढ़ाई करते हैं या दूसरे बड़े शहरों में रहते हैं वहां से वो मतदान करने के लिए आए थे।
हम्म।
एक युवा से हमने बात किया था, वो बीडीएस माफ कीजिएगा, बीएमएस की डॉक्टर है, मतदान देने आई थी।
हम्म। हम्म।
उन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि मेरा परिवार किसे समर्थन देता मुझे मतलब नहीं, मैं अपना भविष्य बनाने आई हूँ, मैं अपनी सरकार चुनने आई हूँ, मैं अपना लीडर चुनने आई हूँ, जो मेरे बारे में सोचेगा, इस देश के बारे में सोचेगा, मैं उसे मतदान देने को मतदान करने के लिए आई हूँ।
हम्म। सही बात।
आध्यात्मिक नगरी है, इसलिए आध्यात्मिक नगरी में जब भी हमने लोगों से बातचीत किया, जब भी लोगों से पूछा कि इस बार क्या मुद्दे हैं, तो लोगों ने यहाँ पर सबसे पहले कहा जय श्री राम, जय श्री महाकाल। ये दो शब्दों का इस्तेमाल यहाँ उन्होंने जरूर किया। उन्होंने कहा कि ये आध्यात्मिक नगरी है, आध्यात्म, सनातन और हिंदुत्व के मुद्दे यहाँ लोगों के लिए हमेशा सर्वोपरि रहे, ये हमारे दिल के नजदीक है। और जब भी अगर इन पे कभी भी कुछ बात होती है तो ये ये यहाँ के चुनावी मुद्दे में वो नजर भी आता है। जब हम मतदान करने जाते हैं, इन मुद्दों को हम जरूर टच करते हैं, इन मुद्दों को हम जरूर समझते हैं।
हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी तस्वीर थी कि मुख्यमंत्री जब मतदान करने के लिए पहुंचते हैं, बड़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं उस मतदान केंद्र में और मुख्यमंत्री के साथ सेल्फी लेने के लिए, और वो लोगों से अपील करते हैं कि मैंने पहले भी अपील किया था, अभी भी कह रहा हूं, घरों से निकले मतदान कीजिए।
ठीक है। ठीक है। ठीक है। चलिए ठीक है। हाँ, मतदान कीजिए।
मतदान कहीं ना कहीं मतदान।
अब मतदान भी किया भी है लोगों ने बड़ी संख्या में। आपने दोनों पहलू बताए कि किसने ग्रामीण क्षेत्रों में मेहनत की है, दूसरा पहलू भी आपने बताया कि लोगों की जुबां पर, जाहिर सी बात है उज्जैन के निवासी हैं और उज्जैन के निवासी अगर जय श्री महाकाल ना बोलें तो फिर कैसे चलेगा, तो जय श्री महाकाल तो बोल ही रहे हैं। इस वक्त सीधे हम लिए चल रहे हैं बनारस, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रोड शो कर रहे हैं, प्रत्याशी हैं यहां के। देखिए तस्वीरें। तो वाराणसी में प्रधानमंत्री का ये रोड शो, आप तस्वीरें देख रहे हैं किस कितने सुव्यवस्थित तरीके से यहां पर व्यवस्था की गई है। आ, सकरी सड़क जरूर है, लेकिन यहां पर दोनों तरफ लोग खड़े हो पाए और अपने जो प्रत्याशी हैं यहां पर इस सीट पर जो प्रत्याशी हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो प्रचार करने के लिए आए, रोड शो करने के लिए आए, तो उनकी भी बात को समझ पाएँ, देख पाएँ, आ, क्योंकि जनता ही चुनाव में तय करती है कि किसे आ, आ, मत देना है और किसे थोड़ा इंतजार कराना है, किसे आ, सत्ता सौंपनी है, किसे विपक्ष में बैठाना है। तो आज रोड शो हो रहा है और फिर कल जो है नामांकन होने वाला है, नॉमिनेशन करने वाले हैं। वाराणसी में प्रधानमंत्री पहुंचे हुए हैं, मेगा शो है और आप देख सकते हैं कि कितनी भव्यता यहां पर नजर भी आ रही है। भारतीय जनता पार्टी के ध्वज यहां पर नजर आ रहे हैं, झंडे नजर आ रहे हैं, कार्यकर्ता पूरे उत्साह में नजर आ रहे हैं और जो भारतीय जन, जनता पार्टी का जो जिस जिस रंग का झंडा है उसी रंग के पोशाक में यहाँ पर लोग पहुंचे हुए हैं। टोपी लगा रखी है कार्यकर्ताओं ने और एक माहौल ये बनाने की कोशिश। महामना को सबसे पहले जाकर नमन किया, रथ पर फिर सवार हुए और रोड शो की जब शुरुआत हुई तो लोगों ने भव्य स्वागत किया।
साथ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद हैं। काशी में नमो नमो की गूंज यहाँ पर सुनाई दी, देख सकते हैं तस्वीरें। और सीएम योगी भी साथ में नजर आए, जन सैलाब भी उमड़ा हुआ नजर आया। कार्यकर्ता बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी के झंडों के साथ स्वागत को आतुर नजर आए। कार्यकर्ताओं में उत्साह नजर आया। स्वागत के लिए जगह जगह मंच बनाए गए, अलग अलग मंच बनाए गए। और लाइव तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं। यह आठ तस्वीरें हमने आपको दिखाई कि कैसी तैयारी और कितनी भव्यता यहाँ पर नजर आई। और ये लाइव तस्वीर वाराणसी से लाइव तस्वीर है, जहाँ पर प्रधानमंत्री यहाँ के ही सांसद हैं और फिर से चूंकि प्रत्याशी हैं, मैदान में हैं, तो देख सकते हैं आपके अपने सांसद अपने प्रत्याशी, bjp के प्रत्याशी को देखने के लिए एक नज़र देख सकते हैं। मुस्लिम समुदाय के लोग भी यहाँ पर ऊपर से नज़र दौड़ा रहे हैं और उसी अंदाज में प्रधानमंत्री की तो नज़र हर किसी पर है, प्रत्याशी की नज़र हर किसी पर है। प्रत्याशी जो हैं अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं और साथ में ये बता रहे हैं, देख सकते हैं कि कमल निशान जो है उनको, उसको उन्होंने आ, उसका आ, जो प्रतिकृति है उसको हाथ में लेकर भी वो जहां जाते हैं तो यहाँ पर लोगों के हाथ में भी नज़र आ रहा है, लोगों के हाथ में भी कमल निशान नज़र आ रहा है। और मोदी मोदी के छोटे छोटे बच्चे देखिए, छोटे छोटे बच्चों के हाथ में पार्टी के झंडे जो हैं वो छोटे छोटे बच्चों के सिर पर पार्टी की टोपी जो है वो नज़र आ रही है। आ, ये वाराणसी की तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। आ, सुरक्षा पूरी जो है वो चाक चौबंद है, मुस्तैद है। दोनों तरफ, सड़क के दोनों तरफ वहाँ पर लोग मौजूद हैं। ये रोड शो जो है, जाहिर सी बात है कि प्रधानमंत्री अब मौके पर पहुंचेंगे और ख़ुद रोड शो करेंगे तो बड़ी संख्या में लोग देखने पहुंचेंगे। देख सकते हैं हाथों में गुब्बारे लिए अलग अलग स्वागत मंच बनाए गए, अलग अलग समाज के लोगों के द्वारा बनाए गए। कुछ लोग आरती की थाली लेकर पहुँचे। यहाँ पर छोटी छोटी बच्चियाँ जो हैं, नर्तक दल जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे, अपने तरीके से नृत्य करते हुए नजर आए। और साथ ही साथ छोटे छोटे बटुक जो हैं, जो कि शास्त्राध्ययन कर रहे हैं, उन बटुकों ने भी यहाँ पर मंत्रोच्चार किया और इसी तरीके से यहाँ पर अभिवादन की एक प्रकार से रोड शो का हिस्सा है ये सारी चीज़ें। और ये तस्वीर आप जो देख पा रहे हैं ये लाइव तस्वीरें हैं। प्रधानमंत्री मोदी यहाँ पर रोड शो करने के लिए वाराणसी में पहुंचे हुए हैं, क्योंकि आज वे रोड शो करेंगे और कल उनका नॉमिनेशन होना है, नामांकन वे दाखिल करने वाले हैं। चार प्रस्तावक हैं, चार प्रस्तावक तय कर दिए गए हैं। और इस वक्त ये सीधी तस्वीर काशी से आपको हम दिखा रहे हैं। वाराणसी में आप देख सकते हैं कि लोगों के सिर पर यहाँ पर बड़े बड़े जो आप देख सकते हैं बड़े बड़े डमरू, वैसे तो बाबा विश्वनाथ जो हैं उनकी आरती में इसे बजाया जाता है और यहाँ पर जब प्रधानमंत्री पहुँचे हैं तो यहाँ पर भी ये डमरू बजाया जा रहा है। ये दरअसल कलाकारों की टोली है जो कि इस प्रकार से अपनी अपनी परफॉर्मेंस यहाँ पर दे रही है। छोटे छोटे बच्चे भी जो हैं वो भी यहाँ पर।